2024 का जो ऑक्शन डेट है, ऑक्शन डेट फाइनली आ गया है सबके सामने। और कौन सा टीम किस किस प्लेयर को रिलीज़ किया है आज के वीडियो में बात करते हैं। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो घंटे का बटन है उसको दबाना मत भूलिए। 2024 का जो ऑक्शन है, ऑक्शन का डेट फाइनली आ गया है सबके सामने। पिछली बार जैसे केरला की कोची शहर में ऑक्शन डेट रखा गया था, बट इस बार का जो ऑक्शन डेट है, ऑक्शन डेट है 19 दिसंबर को, जो होगा दुबई में। इस बार का जो ऑक्शन होने वाला है वो दुबई में होने वाला है। फाइनली ऑक्शन डेट तो आ ही गया है, 19 दिसंबर होने वाला है ऑक्शन। बट कौन सा टीम किस किस प्लेयर को रिलीज़ किया है आज की वीडियो में बात करते हैं। जैसे कि Chennai super king, Chennai super king से जो बेन स्टोक्स है, बेन स्टोक्स को इस बार IPL के लिए रिलीज़ कर दिया गया है। इसके बाद जो है वो है दिल्ली कैपिटल्स। जो दिल्ली कैपिटल्स है, दिल्ली कैपिटल्स से जो इस बार ऑक्शन में आने वाले हैं, यानी जो दिल्ली कैपिटल्स ने रिलीज़ कर दिया है वो है पृथ्वी शॉ। पृथ्वी शॉ को जो है दिल्ली कैपिटल्स ने इस बार रिलीज़ कर दिया है। और इसके साथ ही और एक है मनीष पांडे। मनीष पांडे के तो आप लोग सभी जानते हैं, मनीष पांडे को भी दिल्ली कैपिटल से रिलीज़ कर दिया गया। इसके बाद बात करते हैं गुजरात टाइटंस। गुजरात टाइटंस से टोटल 5 प्लेयर को रिलीज़ कर दिया गया है। वो 5 प्लेयर है यश दयाल, इसके बारे में तो सबको पता है। दुष्मना सनांका जो श्रीलंका का कैप्टन है, उसको भी गुजरात टाइटन इस बार रिलीज़ कर दिया है। इसके बाद है ओडेन स्मिथ जो वेस्ट इंडीज से खेलते हैं, इसको भी इस बार जो है गुजरात टाइटंस ने रिलीज़ कर दिया है। इसके बाद है प्रदीप सांगवान, इसको भी गुजरात टाइटन ने इस बार गुजरात टाइटन की टीम से रिलीज़ कर दिया है। इसके बाद है उर्विल पटेल, इसको भी गुजरात टाइटन ने रिलीज़ कर दिया। और अभी है Kolkata Knight Riders. Kolkata Knight Riders ने भी इस बार 5 प्लेयर को अपनी टीम से रिलीज़ कर दिया है। वो है एंड्रू रसल। एंड्रू रसल को इस बार जो है कोलकाता नाइट राइडर्स ने रिलीज़ कर दिया है अपने टीम से। एन जगदेसन, जिसको कोलकाता ने इस बार अपने टीम से रिलीज़ कर दिया है। लोकी फर्ग्यूसन, लोकी फर्ग्यूसन को भी कोलकाता नाइट राइडर्स ने जो है इस बार रिलीज़ कर दिया है अपनी टीम से। इसके बाद है डेविड वाइस। डेविड वाइस को भी इस बार जो है कोलकाता नाइट राइडर्स ने अपनी टीम से जो है रिलीज़ कर दिया है। और जो लास्ट है मनदीप सिंह। मनदीप सिंह को इस बार कोलकाता नाइट राइडर्स ने अपनी टीम से रिलीज़ कर दिया। ये है 5 प्लेयर जो कोलकाता नाइट राइडर्स से इस बार रिलीज़ हुए हैं। Lucknow super giant, Lucknow super giant ने भी इस बार जो है 5 प्लेयर को अपनी टीम से रिलीज़ कर दिया है। वो 5 खिलाड़ी है मार्कस स्टोइनिस, जो ऑस्ट्रेलियन के एक बेहतरीन ऑलराउंडर है, इसको भी लखनऊ इस बार रिलीज़ कर दिया है अपनी टीम से। इसके बाद है इवन लुइस। इवन लुइस को भी जो है इस बार लखनऊ सुपर जायंट ने अपनी टीम से रिलीज़ कर दिया है।
कायल जेमिसन, इसको भी जो है लखनऊ सुपर जायंट ने इस बार जो है अपनी टीम से रिलीज कर दिया है। कृष्णा गौतम को भी जो है इस बार लखनऊ सुपर जायंट्स ने अपनी टीम से रिलीज कर दिया है। इसके बाद है मुंबई इंडियंस। जो मुंबई इंडियंस से इस बार रिलीज हुए प्लेयर वो है जयदेव उनादकट। जयदेव उनादकट को जो मुंबई इंडियंस है, मुंबई इंडियंस की तरफ से इस बार रिलीज कर दिया गया। ईशान किशन को भी मुंबई इंडियंस ने इस बार अपनी टीम से रिलीज कर दिया है। मुर्गन अश्विन जो एक स्पिनर है, उसको भी मुंबई इंडियंस ने इस बार अपनी टीम से जो है रिलीज कर दिया। रायली मेरेंडेथ, जिसको इस बार मुंबई इंडियंस ने अपनी टीम से जो है रिलीज़ कर दिया है। इसके बाद जो है वो है पीयूष चावला। पीयूष चावला को मुंबई इंडियंस ने इस बार जो है अपनी टीम से रिलीज़ कर दिया। और इसके बाद संदीप वारियर को भी मुंबई टीम्स ने अपना जो टीम है टीम से इस बार रिलीज़ कर दिया है। इसके बाद है पंजाब किंग्स। पंजाब किंग ने भी अपना जो टीम है टीम से बहुत सारे प्लेयर को रिलीज़ किया है। वो प्लेयर है हरप्रीत भाटिया। हरप्रीत भाटिया को भी जो पंजाब किंग्स है, पंजाब किंग्स ने इस बार अपनी टीम से रिलीज़ कर दिया है। ऋषि धवन को भी जो है इस बार पंजाब किंग्स ने अपनी टीम से रिलीज़ कर दिया है। राजपाक्षे को भी इस बार जो है पंजाब किंग्स ने अपनी जो टीम है टीम से राजपाक्षे को भी रिलीज़ कर दिया गया। मैथ्यू शॉर्ट को भी जो है इस बार पंजाब ने अपनी टीम से इसको भी रिलीज़ कर दिया। और लास्ट में है राज अगड वोवा, इसको भी पंजाब ने अपनी टीम से जो है इस बार रिलीज़ कर दिया है। राजस्थान रॉयल्स ने भी जो इस बार है इस बार अपनी टीम से कुछ प्लेयर को रिलीज़ किया है। वो प्लेयर है वो है जेसन होल्डर। जेसन होल्डर को राजस्थान रॉयल्स ने इस बार जो है अपनी टीम से रिलीज़ कर दिया है। इसके बाद है जो रूट। जो रूट को राजस्थान रॉयल्स ने इस बार का जो रिलीज़ प्लेयर है रिलीज़ प्लेयर में जो रूट का भी नाम शामिल है। इसके बाद है केसी छापरिया, इसको भी राजस्थान रॉयल्स ने अपनी टीम से इस बार रिलीज़ कर दिया। Royals Challenger Bengaluru, Royals Challenger Bengaluru से भी इस बार बहुत सारे प्लेयर को रिलीज़ कर दिया गया है। वो प्लेयर है हर्षल पटेल। हर्षल पटेल को जो रॉयल्स चैलेंजर बेंगलुरु है बेंगलुरु ने इस बार अपनी टीम से रिलीज़ कर दिया। दिनेश कार्तिक को भी इस बार रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु ने अपनी टीम से रिलीज़ कर दिया। फिन एलन को भी जो है रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु ने इस बार अपनी टीम से जो है रिलीज़ कर दिया है।
अनुज रावत को भी जो है आरसीबी ने जो इस बार है, इस बार अपनी टीम से जो है रिलीज़ कर दिया है। और सनराइजर्स हैदराबाद से एक ही प्लेयर को रिलीज़ कर दिया गया है, वो है हैरी ब्रुक। हैरी ब्रुक को सनराइजर्स हैदराबाद ने अपनी टीम से जो है इस बार रिलीज़ कर दिया है। तो भाई लोग, आप लोगों को क्या लगता है जो इस बार का ऑक्शन होने वाला है सबसे महंगा कौन सा प्लेयर बिकने वाले हैं? अपना राय comment बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और आपका जो फेवरेट टीम है वो कौन सा है उसको भी ज़रूर अपना जो comment बॉक्स में उसमें डालना मत भूलिए। तब तक के लिए बाय, अपना जो है अपना ख्याल रखना।